हेलो एवरीवन, वंस अगेन आपका स्वागत है यू बॉर्न एकेडमी में। जैसे कि हम पहले बता चुके हैं कि हम इस चैनल में कक्षा छः से कक्षा दस तक की साइंस को पूरी तरह डिकोड करेंगे। क्लास टेंथ के अंतर्गत साइंस का सेवन्थ चैप्टर चल रहा है, जिसका नाम है Controlandcoordination, नियंत्रण एवं समन्वय। आज के इस वीडियो में हम humanbrain, मानव मस्तिष्क के बारे में जानकारी लेंगे। जिसने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको पूरे वीडियो मिलते रहें। चलिए शुरू करते हैं control and coordination part fourth, human brain, मानव मस्तिष्क। Is reflex action the only function of the spinal cord? क्या स्पाइनल कॉर्ड का कार्य केवल प्रतिवर्ती क्रिया है? रिफ्लेक्स एक्शन देखा था ना इससे पहले हमने देखा था कि हमारा हाथ जल जाता है तो हम अचानक से हाथ को हटा लेते हैं, तो उसको उसको कौन कंट्रोल करता है? तो रिफ्लेक्स एक्शन जो होता है हमारे जो स्पाइनल कॉर्ड है उसके द्वारा इन प्रतिवर्ती क्रियाओं को कंट्रोल किया जाता है। तो क्या प्रतिवर्ती क्रिया मतलब जो हमारे स्पाइनल कॉर्ड है, ठीक है, मेरुरज्जु है, उसका कार्य केवल रिफ्लेक्स एक्शन का है, प्रतिवर्ती क्रिया का है? ओबियसली not, निश्चित रूप से नहीं। Since we know that we are thinking begins, spinal cord is made up of nerves which supply information to think about. Since we know that we are thinking begins, क्योंकि हम जानते हैं कि हम सोचने वाले प्राणी हैं। Spinal cord is made up of nerve which supply information to think about. जो स्पाइनल कॉर्ड है वो तंत्रिकाओं की बनी होती है जो सोचने के लिए सूचनाएं प्रदान करती हैं और सोचने में अधिक जटिल क्रिया भी तंत्रिक संबंध होते हैं। Thinking involves more complex mechanism and neural connection. ठीक है, जो थिंकिंग की प्रक्रिया होती है वो थोड़ा सा जटिल प्रक्रिया है। These are connected in the brain which is the main coordinating center of the body. ये मस्तिष्क में संकेंद्रित रहते हैं और जो शरीर का मुख्य समन्वय केंद्र है। These are connected in the brain which are the main coordinating center of the body. ठीक है, ये क्या होते हैं मस्तिष्क में, ब्रेन में सेंटर कंसंट्रेट रहते हैं, संकेंद्रित रहते हैं, जो जो हमारे शरीर का मुख्य समन्वय केंद्र है, Coordination जो सेंटर है वो हमारा माइंड है। The brain and spinal cord constitute the central nervous system. मस्तिष्क, ब्रेन तथा स्पाइनल कॉर्ड मेरुरज्जु, ठीक है, ब्रेन और स्पाइनल कॉर्ड केंद्रीय तंत्रिका तंत्र बनाते हैं। स्पाइनल कॉर्ड एंड ब्रेन दो चीजें, एक तो हमारा क्या है थिंकिंग प्रोसेस, ठीक है, कहाँ से स्टार्ट होती है हमारे माइंड से, तो हमारा ब्रेन हो गया और उसमें स्पाइनल कॉर्ड, अगर दोनों को मिला दें तो हमारा सीएनएस बनाता है। सीएनएस का फुल फॉर्म क्या है? Central nervous system. They receive information from all parts of the body and integrate it. ठीक है, जो क्या करते हैं शरीर के विभिन्न भागों से इंफॉर्मेशन को कलेक्ट करते हैं, सूचनाएं प्राप्त करते हैं तथा उनका इंटीग्रेशन, ठीक है, समाकलन करते हैं, इंटीग्रेट करते हैं।
We also think about our actions, हम अपनी क्रियाओं के बारे में भी सोचते हैं, ठीक है। We also think about our action, हमारे एक्शन क्या होगा उसके बारे में हम सोचते हैं। Writing, talking, moving a chair, moving a chair, clapping at the end of the program are example of voluntary actions which are based on deciding what do next. ठीक है, हम क्या कहा हमने, हम अपनी क्रियाओं के बारे में भी सोचते हैं कि हमने नेक्स्ट क्या करना है। जैसे हमने कहा लिखना है, ठीक है, राइटिंग है, राइटिंग, टॉकिंग, ठीक है, बात करना, मूविंग अ चेयर, ठीक है, एक कुर्सी को घुमाना, clapping at the end of the program, ठीक है, जब कोई प्रोग्राम खत्म होता है, ठीक, कोई कार्यक्रम समाप्त होता है तो उसके बाद ताली बजाना, are example of voluntary actions which are based on deciding what do what to do next. ठीक है, ये हमारी सारी क्या है, वॉलंटरी एक्शंस है, अच्छी क्रिया होती हैं, ठीक है, कि इसके बाद आगे क्या करना है कि निर्णय पर आधारित होती है। ठीक है, हमें नेक्स्ट स्टेप में क्या करना है तो इस पर डिसाइड होता है। मान लो हमने पाँव उठाया, पाँव उठाने के बाद हम उसको दाएँ रखते हैं, बाएँ रखते हैं, पीछे रख रहे हैं, आगे रख रहे हैं, तो ये क्या है, वॉलंटरी एक्शन है। ठीक है, तो इन सब पे हमारा क्या होता है, थिंकिंग जो प्रोसेस है, हमारी जो आ, सोचने की जो शक्ति है वो इस पर कार्य करती है। So the brain also has to send message to muscles. ठीक है, इसलिए हमारा मस्तिष्क को भी पेशियों तक संदेश भेजने होते हैं। ठीक है, हमारा ब्रेन जो होगा, हमारे जो लेग की मसल्स हैं, ठीक है, मैंने कहा कि अगले स्टेप पर हमें पाँव आगे रखना है, बाएं रखना है, पीछे रखना है, दाएं रखना है, ये हमें कहीं पर भी पाँव रखना है। तो इसके लिए हमारा जो ब्रेन होगा वो मसल्स को क्या देगा, इंस्ट्रक्शन देगा कि आपको पाँव आगे रखना है या आपको पाँव पीछे रखना है। तो उसके अकॉर्डिंग हमारी जो मसल्स हैं वो वर्क करेंगे। This is the second way in which the nervous nervous system communicate with the muscles. ठीक है, यह दूसरा मार्ग है जिसमें तंत्रिका तंत्र, नर्वस सिस्टम, ठीक है, तंत्रिका तंत्र पेशियों में संचार को भेजता है। कम्युनिकेशन कैसे किया जाता है तो उसके बारे में देता है। The communication between the central nervous system and the other part of the body is facilitated by the peripheral nervous system constituting, constituting of cranial nerves arising from the brain and the spinal nerves arising from the spinal cord. The communication between the central nervous system and the other part of the body. क्या कहा हमने, केंद्रीय तंत्रिका तंत्र, सेंट्रल नर्वस सिस्टम तथा शरीर के अन्य भागों में संचार की परिधि तंत्रिका एवं सुगमता प्रदान करता है। Facilitated by the peripheral nervous system consist, consisting by of cranial nerves arising from the brain and the spinal nerves arising from the spinal cord. ठीक है, हमारी जो मस्तिष्क से निकलने वाली क्रेनियल नर्व्स हैं, ठीक है, कपाली तंत्रिका है, तथा स्पाइनल कॉर्ड से निकलने वाली स्पाइनल नर्व्स हैं, ठीक है, मेरु से निकलने वाली मेरु तंत्रिकाओं से बना हुआ होता है। ठीक है, इसमें दो चीजें आ गई, एक स्पाइनल नर्व्स, स्पाइनल कॉर्ड से निकलने वाली स्पाइनल नर्व्स, ठीक है, और दूसरा ब्रेन से निकलने वाली जो हमारे क्या है, ब्रेन है, ठीक है, सेंट्रल नर्वस सिस्टम है, उसकी बॉडी में, ठीक है, पेरिफेरल सिस्टम से क्रैनियल नर्व्स जो निकलती हैं, ठीक है, पाली नर्व निकलते हैं, तो उन दोनों से मिलकर बना हुआ होता है, वो इसमें कोऑर्डिनेट करते हैं। The brain tells allows us to think and take action based on that thinking. इस प्रकार मस्तिष्क हमें सोचने की अनुमति तथा सोचने पर आधारित क्रिया करने की अनुमति प्रदान करता है कि हमें नेक्स्ट क्या करना है। As you will accept this is a accomplished through a complex design with different parts of the brain responsible for interacting different inputs and outputs. ठीक है, एज you will expect, जैसे आपने संभावना लगी होगी, जैसे आपने संभावना की होगी, ठीक है, एक्सपेक्ट की होगी, this is accomplished through a complex design. ठीक है, क्या हमने, यह एक जटिल अभिकल्पना द्वारा मस्तिष्क के विभिन्न भागों में जो विभिन्न आने वाली और जाने वाली आगत और निर्गत सूचनाओं का समाकलित करने के लिए उत्तरदायी होती है। The brain has three such major parts of region, namely the forebrain, midbrain and hindbrain. ठीक है, पूरा इनको पूरा कहता है मस्तिष्क में इस तरह के कार्य को करने के लिए इसके तीन भाग होते हैं। ठीक है, मस्तिष्क के क्या है हमारे पास तीन भाग हैं। एक क्या है forebrain, midbrain, hindbrain. ठीक है, अग्र मस्तिष्क, मध्य मस्तिष्क और पश्च मस्तिष्क। फोर ब्रेन अग्र मस्तिष्क, मिड ब्रेन मध्य मस्तिष्क, हिंड ब्रेन पश्च मस्तिष्क। आगे इसको भाग दिखाई देंगे। The forebrain is the main thinking part of the brain. ठीक है, फोर ब्रेन यानी जो अग्र मस्तिष्क है वो मनुष्य के सोचने का मुख्य केंद्र है। ठीक है, फोर ब्रेन मस्तिष्क जो है, फोर ब्रेन जो है वो मनुष्य के सोचने का मुख्य भाग है। It has region which receive sensory impulse from various receptors. मस्तिष्क का सूचना का मुख्य सोचने वाला भाग है। ठीक है, इसमें ग्राही से संवेदी आवेग इंपल्स के द्वारा प्राप्त करने के लिए क्षेत्र बने हुए रहते हैं। अब देखो humanbrain दिखा रखा होगा आपको, ये humanbrain है। ठीक है, तो ये वाला जो पार्ट होगा फोर ब्रेन, ठीक है, तो ये क्या है, मस्तिष्क जो है फोर ब्रेन जो होगा वो मनुष्य के सोचने का मुख्य भाग है। ठीक है, फोर ब्रेन जिसे क्या कहता है हमने, सोचने समझने का जो मुख्य भाग होता है वो फोर ब्रेन होता है। ठीक है, spinal cord. The forebrain the main thinking part of the brain, it has region which receive sensory impulse from various receptor. जो क्या करता है हमारी बॉडी में जो वेरियस, ठीक है, जगह जगह पर जो रिसेप्टर सेंसरी ऑर्गन्स होते हैं उनसे सूचनाओं को रिसेप्ट करता है और उनके प्रति एक्शन लिया जाता है। Separate areas of the forebrain are specialized for hearing, smell, sight and so on. ठीक है, फोर ब्रेन अग्र मस्तिष्क के अलग अलग क्षेत्र जैसे सुनने के लिए, सूंघने के लिए, देखने आदि के लिए स्पेशलाइज्ड होते हैं।
क्या हमने separate areas of the forebrain are specialized for hearing, smelling, sight and so on. ठीक है, हमारे सुनने के लिए, सुनने के लिए और स्मेल करने के लिए इसके अलग अलग भाग बने हुए रहते हैं, स्पेशलाइज होते हैं। There are separate areas of association where which sensory information is interpreted by putting it together with information from other receptor as well as with information that is already stored in the brain. ठीक है, क्या हमने इसमें there are separate areas of association where his where this sensory information interpreted. ठीक है, इसमें साहचर्य एसोसिएशन के लिए, ठीक है, साहचर्य के क्षेत्र पृथक होते हैं जहां इन संवेदी सूचनाओं अन्य ग्राही से यानी जो रिसेप्टर्स से उनसे प्राप्त होती हैं सूचनाएं एवं पहले से मस्तिष्क में एकत्र सूचनाओं का अर्थ लगाया जाता है। There are separate areas of association where this sensory information is interpreted by putting it together with information from other receptor as well as the as well as with information that is already stored in the brain. ठीक है, क्या कहा हमने इन सब पर इसमें शरीर साहचर्य के क्षेत्र पृथक होते हैं। ठीक है, इनमें अलग अलग एरियाज होते हैं जहां इन सूचनाओं का, ठीक है, संवेदी सूचनाओं, अन्य ग्राह्य से प्राप्त सूचनाओं और पहले से मस्तिष्क में एकत्र सूचनाओं से से इनका अर्थ लगाया जाता है। Based on all this, a decision is made about how to respond and the information is passed on the motor areas which control the movement of voluntary muscles, for example our leg muscles. Based on this, all this, ठीक है, इन सब पर आधारित a decision is made about how to respond and the information is passed on the motor areas which control the movement of voluntary muscles. ठीक है, इन सब पर आधारित तब जाके एक निर्णय लिया जाता है कि जो हमारे पास जो एक्शन आया है उसके प्रति क्या अनुक्रिया करनी है। ठीक है, उसके प्रति क्या अनुक्रिया करनी है तथा सूचनाएं प्रेरक क्षेत्र तक कैसे पहुंचाई जाए। जो हमारी जो वॉलंटरी मसल्स होती हैं, ऐच्छिक पेशियां होती हैं, उनकी गति, ठीक है, जैसे हमें अपनी पाँव को आगे उठाना, जैसे हमारी टांग की पेशियां हैं, ठीक है, तो उनको भी क्या करती हैं, ये नियंत्रित करती है। तो वॉलंटरी मसल्स को ये क्या करते हैं, पूरी कंट्रोल करती है। However certain sensation are distinct from seeing or hearing. For example, how do we know that we have eaten enough? हालांकि प्रकृति में कुछ संवेदन देखने और सुनने से भी अधिक जटिल होती हैं, जैसे हमें कैसे पता चलता है कि हम पर्याप्त भोजन खा चुके हैं। ठीक है, हमने खाना खाया, ऐसा तो नहीं है कि हम जब खाना खा रहे हैं तो लगातार खाना खाते जा रहे हैं, खाते जा रहे हैं, लेकिन हमें एक स्टेप के बाद पता चल जाता है कि हमने खाना खा लिया जो हमारे लिए क्या है, सफिशियंट है। ठीक है, तो ये सारा वो क्या होता है, इनके द्वारा कंट्रोल किया था। The sensation of feeling full is because of a center associated with hunger which is in separate part of the forebrain. हमारे पेट पूरा भरा हुआ है यह जानने के लिए एक भूख से संबंधित केंद्र जो अग्र मस्तिष्क में एक अलग भाग है।
Study the labelled diagram for the humanbrain. ठीक है, आपको humanbrain की स्टडी करनी है, उसके जो विभिन्न भाग है उनको क्या करना है, लेबलिंग करनी है, उनका नाम लिखना है। We have seen that the different parts have specific functions. ठीक है, मानव मस्तिष्क के नामांकित चित्र बनाना है आपको। ठीक है, हम देख चुके हैं कि विभिन्न भागों का विशिष्ट कार्य है। Can you find out the function of each part? क्या आप प्रत्येक भाग का, ठीक है, क्या कार्य है उसको आप जान पाते हैं या नहीं जान पाते हैं। ठीक है, प्रत्येक भाग का क्या कार्य है मनुष्य के, ठीक है, हमने कहा ना मनुष्य के जो मस्तिष्क है वो विभिन्न भाग का है, तो किस भाग का क्या कार्य है उसको आप जान पाएंगे या नहीं जान पाएंगे वो आपसे पूछा गया। तो ये फोर ब्रेन वाला एरिया है, ठीक है, जो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। मिड ब्रेन वाला पोर्शन ये दिखा रखा है आपको, ठीक है, ये वाला पोर्शन क्या है, मिड ब्रेन दिखा रखा है, और ये क्या हमारे पास हिंड ब्रेन, ठीक है, तो ये वाला जो पोर्शन होगा ये हिंड ब्रेन के अंतर्गत रखा गया है। Let's look at the other use of the word reflex that we have talked about in the introduction. ठीक है, let's look at the other use of the word reflex. ठीक है, जो प्रति-, प्रतिवर्ती शब्द का दूसरा उपयोग भी देखते हैं जिसको हम प्रारंभ में डिस्कस कर चुके हैं। Our mouth waters when we see food we like without our meaning to. ठीक है, जब हम किसी खाद्य पदार्थ को देखते हैं जिसे हम पसंद करते हैं तो अचानक ही हमारे मुंह में पानी आने लग जाता है। Our heart beats without our thinking about it. ठीक है, हृदय स्पंदन के बारे में हम न भी सोचें तब भी यह हमेशा होते रहेगा। हमारे हार्ट बीट क्या हो गया, हमेशा चलती रहेगी, रुक गया तो समझ लो हम रुक गए। In fact we can not control these actions easily by thinking about them even we if we wanted to. वास्तव में इनके बारे में सोचकर या चाहकर भी आसानी से हम इन क्रियाओं पर नियंत्रण नहीं कर पाते। In fact we can not control these actions easily by thinking about them even if we wanted to. अगर हम चाहते हैं, ठीक है, चाह रहे हैं कि हम अपनी हार्ट बीट को रोक दें तो ऐसा पॉसिबल नहीं है, तो फिर भी इन पर कंट्रोल नहीं किया जाता है। Do we have to think about और remember to breathe और डाइजेस्ट फूड? क्या हमें सांस लेने के लिए या भोजन पच-, पचाने के लिए सोचना या याद करना पड़ता है कि हमें अब भोजन पचा लेना चाहिए या हमें अब सांस लेनी चाहिए? तो ये क्या है, कुछ अजीब तरीके से मतलब हमारे दिमाग में चलने वाली या हमारे शरीर में चलने वाली कुछ गतिविधियां हैं। So in between the simple reflex actions like change in the size of the pupil and the thought out throughout actions such as moving a chair, there is another set of muscles movement over which do not have any thinking control. अतः सामान्य प्रतिवर्ती क्रिया जैसे हमारी आंख की जो प्यूपिल है, ठीक है, पुतली है, कि आकार में परिवर्तन या कोई सोची क्रिया जैसे कि कुर्सी खिसकाना है, ठीक है, आगे पीछे करना है, ठीक है, इन सब के मध्य एक पेशी गति का सेट है जिस पर हमारे सोचने का कोई भी नियंत्रण नहीं है।
Many of these involuntary actions are controlled by the mid brain and hind brain. देखो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ये जो इनवॉल्ट्री एक्शंस होती हैं, क्रियाएं हैं, इन सब में मध्य मस्तिष्क और जो पश्च मस्तिष्क उसका उनका नियंत्रण रहता है। हिंड ब्रेन और जो मिड ब्रेन है वो इस तरह की जो इनवॉल्ट्री एक्शंस होती हैं, ठीक है, उन पर कंट्रोल किया जाता है। जैसे हमने कहा हमारी आंख ऑटोमेटिकली झपक जाती है, ठीक है, पलकें झपक जाती हैं, या हमें सांस लेना है, ठीक है, या हमारा जो हृदय है वो लगातार धड़क रहा है, तो इन सब पर किसका कंट्रोल किया जाता है, मिड ब्रेन और हिंड ब्रेन का। All these involuntary actions including blood pressure, salivation and vomiting are controlled by the medulla in the hind brain. ये सभी अनैच्छिक क्रियाएं जैसे ब्लड प्रेशर हो गया, ठीक है, सेलेवरी हो गया, लार का आना हो गया, ठीक है, या जो हमारा वमन मस्तिष्क पश्च मस्तिष्क है उसमें मेडुला द्वारा नियंत्रित किया जाता है, ठीक है। हमारा जो मेडुला होगा फोर हिंड ब्रेन के अंदर का जो मेडुला है वो इन सबको कंट्रोल करता है, ठीक है। सेलिवेशन, वोमिटिंग, उल्टी, ठीक है, हिंड ब्रेन के अंतर्गत आता है, ब्लड प्रेशर हिंड ब्रेन, ठीक है, तो मेडुला के द्वारा इसको सबको कंट्रोल किया जाता है। Think about activities like walking in a straight line, riding a bicycle, picking up a pencil. कुछ क्रियाएं जैसे सीधी रेखा में चलना, साइकिल चलाना या पेंसिल को उठाना, इन सब पर आपको विचार करना है। These are possible due to a part of the hind brain called the cerebellum. ये हमारे हिंड ब्रेन पश्च मस्तिष्क में स्थित भाग अनुमस्तिष्क द्वारा ही संभव है, जो ऐच्छिक क्रियाओं की प्रसिद्धि तथा शरीर की संस्थिति या संतुलन के लिए उत्तरदायी होती है। These are possible due to the part of the hind brain called cerebellum. It is the responsible for precision of voluntary actions and maintaining the posture and the balance of the body. ठीक है, हमारे शरीर में सभी क्रियाएं कैसे संतुलित होंगी, इन सब के लिए ये क्या होती है, उत्तरदायी होती है। Imagine what would happen if each of these event failed to take place if we are not thinking about it. कल्पना कीजिए कि यदि हम इनके बारे में नहीं सोच रहे हैं तो ये सभी घटनाएं काम करना बंद कर दें तो क्या होगा। ठीक है, जिनके बारे में हम सोच नहीं रहे हैं अगर वो क्या होंगी, सारी क्रियाएं एक साथ काम करना बंद कर दें तो क्या होगा, सोच लीजिए। आदमी क्या हो जाएगा उसके बाद, डेड हो जाएगा, क्योंकि ये सभी हार्ट मसल्स, हार्ट नहीं चल रहा है, ठीक है, तो इसका मतलब क्या होगा, शरीर के विभिन्न कोशिकाओं तक ऑक्सीजन सप्लाई नहीं की जाएगी, ऑक्सीजन सप्लाई नहीं की जाएगी तो सारी सेल्स क्या हो जाएंगी, डेड होना स्टार्ट कर लेंगे, ठीक है। तो ये क्या हमारे पास एक अलग तरीके से इनवॉल्ट्री एक्शंस हैं जो लगातार क्या होते हैं, हम चाह कर भी उन पर कंट्रोल नहीं कर पाते हैं, ठीक है। तो इसमें हमारा माइंड क्या होता है, आप ऑटोमेटिकली सेट होता है और उन पर एक्शन करता है। इसके बाद जो अगला वीडियो आएगा उसमें हम जो टिश्यूज हैं, ठीक है, वो कैसे प्रोटेक्ट रहते हैं उनके बारे में जानकारी लेंगे। थैंक यू. वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।